बंधु नमस्कार, सुप्रभात। मैं अंतिम संस्करण में आप लोगों को बोले थे जो नारी अधिकार, नारी सम्मान, भारतीय ये महान भारतीय सभ्यता में किस तरह से नारी को सम्मान दिया गया है, किस तरह से नारी को अधिकार दिया गया है, इस बारे में आपसे बात बोले थे। आज हम लोग बात बोलेंगे पंचांग के बारे में, द इंडियन कैलेंडर के बारे में। भारतीय सभ्यता, भारतीय संस्कृति एक महान संस्कृति है। इसका एक उदाहरण आज आप लोगों को देंगे और इस संस्कृति में आप लोग देखेंगे जो किस तरह से हम लोग कितना महान संस्कृति में आते हैं, वो आप लोगों को समझाएंगे। देखिए, भारतीय जो कल्चर है, जो सभ्यता है, ये हजारों नहीं लाखों साल पुरानी है। ये मेरी मान्यत है, मैं इसको मानता हूँ और मेरे पास इसका प्रमाण भी है। जो भारतीय सभ्यता एक दिन का नहीं, एक हज़ार साल का नहीं, हजारों साल का नहीं, लाखों साल पुरानी है। लाखों लाखों विद्वान इस पवित्र धरती में जन्म लिया, इस भारतवर्ष में जन्म लिया और अपना ऐसा विचारधारा छोड़ा जो पूरा दुनिया के लिए एक आदर्श है, पूरा दुनिया के लिए दर्शन मार्ग है। बंधु, पंचांग एक ऐसा पंचांग भारतीय सभ्यता में एक ऐसा आ, एक ऐसा बहुमूल्य एक तथ्य है जिस तथ्य के आधार से पूरा दुनिया चल रही है, पूरा दुनिया इस ब्रह्मांड चल रही है। उसका जो हिसाब निकास पंचांग में किया गया है, अपना जो भारतवर्ष का जो सभ्यता, भारतवर्ष का जो आदर्श, इसमें हम लोगों को इसका झलक इसमें आपको मिलेगा। अब डिटेल्स में हम लोग आएंगे जो पंचांग और कैलेंडर क्या चीज़ है, किस तरह से आप ये काम करता है, अब भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता का प्रभाव दुनिया में क्या है। देखिए बंधु, एक चीज़ आपको समझा रहे हैं, जो उन्नीस सौ सैंतालीस साल के बाद से हम लोगों का देश में लागू किया गया ब्रिटिश का कैलेंडर। एक तरह से हम लोग ब्रिटिश का गुलामी आज तक कर रहे हैं। ब्रिटिश का जो कैलेंडर है, ये कैलेंडर लेकिन असमर्थ है हर चीज़ बताने के लिए, और ये एक तरह का धोखाधड़ी है भारतीय समाज व्यवस्था के साथ। भारतीय समाज व्यवस्था, भारतीय उन्नत समाज व्यवस्था, भारतीय महान समाज व्यवस्था इस कैलेंडर को मान रहा है आज, लेकिन इस कैलेंडर का कोई ज़रूरत नहीं है। ये एक तरह का धोखाधड़ी है भारतीय संस्कृति के साथ। उन्नीस सौ सैंतालीस में जो मूर्ख सरकार इस देश में आए थे, वो क्या किए, इस देश का पंचांग को हटा के ब्रिटिश का जो कैलेंडर है वो पूरा देश में लागू कर दिए। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। लेकिन ये जो कैलेंडर है ये सिर्फ आपको दिन बताएगा, आपको इससे ज़्यादा कुछ नहीं बता पाएगा। लेकिन भारतीय जो कैलेंडर है पंचांग, इसमें से आप एक एक ग्रह, नक्षत्र, सब चीज़ का दिशा, समय, सब कुछ आपको मिल जाएगा इस पंचांग में। सूरज कब कहाँ रहेगा, चंद्रमा कब कहाँ रहेगा, पृथ्वी का स्थान क्या है, शुक्र ग्रह, मंगल ग्रह, हर ग्रह, बृहस्पति ग्रह, हर ग्रह का स्थान क्या है, ये इस पंचांग से आपको मिल जाएगा। आपको इस ब्रह्मांड का हर चीज़ इस पंचांग से मिल जाएगा। हम लोगों का जो सूर्यमंडल है, इस सूर्यमंडल में भी कौन ग्रह, कौन नक्षत्र कहाँ पे है, किस दिशा में है, कब काम करेगा, कैसे काम करेगा, हर चीज़ इस पंचांग से मिल जाएगा। ये पंचांग एक महान पंचांग है, जिसको हम लोग बोल सकते हैं जो इंडियन कैलेंडर। किस समय पूर्णिमा होगा, किस समय अमावस्या होगा, किस समय चंद्र ग्रहण होगा, किस समय आपका सूर्य ग्रहण लगेगा, ये सभी इस पंचांग में मिल जाएगा आपको। लेकिन उस समय का देश स्वाधीन जब हुई थी, उस समय का जो कार्यरत इंसान थे, जो सरकार थे, वो लोग ठीक समझा जो ज़िंदगी भर जो इंग्लिश कैलेंडर है, इस कैलेंडर का गुलामी करेंगे। और वही इंग्लिश कैलेंडर का नकल करके आज हम लोग चल रहे हैं आज तक। कोई सरकार, इतना सरकार आया, इतना सरकार गया, कभी कोई सरकार जो है भारतीय पंचांग का लागू करने का बात तो छोड़ दीजिए, कभी सोची नहीं, कभी सोचा नहीं है। ये एक तरह का षड्यंत्र है जो भारतीय सरकार, भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता पे लागू किया है। किस तरह से भारतवर्ष को पंगु बनाया जाए, कि किस तरह से भारतीय को अपना अस्तित्व विहीन किया जाए, ये एक तरह का मसरीन एक कॉन्स्पिरेसी है, इसका एक षड्यंत्र है। हम लोग का इतना महान सभ्यता, भारतीय सभ्यता एक महान सभ्यता, भारतीय सभ्यता एक प्राचीन प्राचीन सभ्यता, भारतीय सभ्यता पूरा दुनिया को जो मार्ग दिखाया है, हम लोग उस सभ्यता का जो सोना है उसको हम लोग फेंक रहे हैं और पाश्चात्य पश्चिम सभ्यता का नकल करके दिन गुजार रहे हैं। उसमें हम लोग का जो अस्तित्व, वो अस्तित्व खत्म हो जा रहा है, भारतीय मार्गदर्शन खत्म हो जा रहा है। जिस समय से हम लोग ये इंग्लिश कैलेंडर लागू किए और इस इंग्लिश कैलेंडर को भारतीय सभ्यता में थोपे और भारतीय इंसान जो भी है उनका जीवन में इसको लाएं, उसी समय से भारतीयता का जो सोच विचारधारा वो खन्न हो रहा है, वो टूट रहा है, वो बिखर रहा है। हम लोगों को समेटना होगा अपना संस्कार, संस्कृति, अपना महान सभ्यता को। हम लोग किसी भी हाल में पाश्चात्य सभ्यता को लागू नहीं करेंगे इस भारत में। इस भारतवर्ष का खुद का जो सभ्यता है वो महान सभ्यता है, हजारों लाखों साल का एक प्राचीन इतिहास है। ऐसा कोई चीज़ नहीं है सूक्ष्म से सूक्ष्म जो इस भारतीय सभ्यता में लिखा हुआ नहीं है या हम लोग को नहीं मिलता है। बंधु, किसी भी हाल में हम लोग पाश्चात्य सभ्यता का जो कैलेंडर है उसको वर्जन करना होगा और अपना जो पंचांग है उसी को हम लोग को धारण करके उसी में उसी को हम लोग को फॉलो करना है। आप एक बोलिए, पंचांग जो हम लोग का पूर्व पुरुष जो बनाए हैं, जो मुनि ऋषि लोग ने जो बना के किए हैं, उन लोगों को मैं हार्दिक रूप से अपना हजारों हजारों कोटि कोटि नमन नमन करता हूँ उन लोगों को। और आप लोगों को जो आम इंसान है, आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, जो अपना निजी जीवन में इस पंचांग का व्यवहार कीजिए, पाश्चात्य सभ्यता, पश्चिमी सभ्यता का जो कैलेंडर है उसको वर्जन कीजिए। मूर्ख था हम लोगों का नेता, मूर्ख था हम लोगों का देश का अधिकार, आधिकारिक, जो आज हम लोगों को मजबूरी में विदेशी कैलेंडर को मानना पड़ रहा है, जब का उससे उच्च कोटि का पंचांग भारतीय कैलेंडर हम लोग के पास है। ये सरकारी विफल है, देश का विफल है, जो देश का जो भारतीय संस्कृति को किस तरह से विफल बनाया जाए उसका एक षड्यंत्र है। इस इस षड्यंत्र को हम लोग मानेंगे नहीं। आगे वाला दिन में हम लोग पंचांग को आगे लाएंगे और भारतीय कैलेंडर को अपना घर से हटा देंगे, अपना समाज व्यवस्था से हटा देंगे, अपना देश से हटा देंगे। यही हम लोग का सोच विचार होना चाहिए। यही सोच विचार धारा से हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे जाके एक एक प्योर भारतीय संस्कृति जो अपना हजारों लाखों का जो इतिहास है उसको सामने लाएंगे। उसी परिवेश में, उसी समाज में हम लोग रहेंगे। हम लोग क्यों रहेंगे, क्यों हम लोग इंग्लिश कैलेंडर मानेंगे? आप एक चीज़ सोचिए, पंचांग अगर हम लोग मानते हैं तो हम लोग किस तरफ जाते हैं? भारतीय संस्कृति का तरफ जाते हैं। भारतीय संस्कृति, भारतीय देव देवी, भारतीय शिक्षा, भारतीय कुल गुरु, इसी तरफ हम लोग जाएंगे। वहीं पर अगर इंग्लिश कैलेंडर हम लोग मानेंगे तो किस तरफ जाएंगे? पश्चिम की तरफ हम लोग अपना सोच जाएगा। इसका मतलब ही हुआ जो अपना जो संस्कार संस्कृति है उसको ख़त्म करने के लिए ये इंग्लिश कैलेंडर, ये पाश्चात्य, ये पश्चिमी कैलेंडर हम लोगों का ऊपर थोपा गया। जबकि ये कैलेंडर एक इनएलिजिबल, नाकाम कैलेंडर है। इस कैलेंडर को आपको, इस कैलेंडर में कैलेंडर में आपको डिटेल्स मिलेगा नहीं। इस कैलेंडर का उतना ताकत नहीं है। इस कैलेंडर एक ऐसा कैलेंडर है जो भारतीय पंचांग का नकल करके ये एक कैलेंडर बनाया गया है। इंग्लिश जो लोग थे, ब्रिटिश जो लोग थे, वो लोग इस भारतीय पंचांग का नकल करके ये कैलेंडर बनाया था। और भारतीय पंचांगों को पूरा भी समझ नहीं पाया, आधा अधूरा समझ के ये कैलेंडर बना दिया। और उसी कैलेंडर को हम लोग का जो मूर्ख जो सरकार था वो कैलेंडर ये भारतीय इंसान पर, भारतीय मानव पर उसको लागू कर दिया, भारतीय पर लागू कर दिया। कितना आश्चर्यजनक बात है, इसको आप सोचिए। छोटा से छोटा बात को जब हम लोग सोच नहीं पाएंगे, हम लोग समाज गठन कैसे करेंगे, अपना जीवन में उसको लागू कैसे करेंगे, अपना जीवन को कामयाब और खुशहाल कैसे बनाएंगे, ये आप सोचिए।
Whether you're American, whether you are British, whether you are European, Chinese, Middle East or Korean, Japanese, wherever, what, wherever you are, you have to follow the Indian culture. You have to follow the Indian calendar. The Indian calendar is in, in yeah, it's a very, very high quality calendar. This is called Panchang. It shows the positions of the sun, the moon, all the planets, Mars, Mercury, Venus, Earth, all the planet situation, position, timing, everything in details over there. Solar eclipse, moon eclipse, every in details you can get from Panchango. So friends, you have to follow the Indian calendar. The Indian calendar's eligibility is very high. It's a high quality, scientific, scientifically proved calendar or worldwide. So you have to follow it. बंधु, आपको आप समझें जो ये कैलेंडर, ये पंचांग भारतीय सभ्यता का बना हुआ ये कैलेंडर कितना महान है। इसको हम लोग मानेंगे, अपना जीवन में ढालेंगे और दूसरों को भी बताएंगे जो इस कैलेंडर का प्रभाव क्या है। तो बंधु, धन्यवाद, नमस्कार, सुप्रभात।